दोस्तों, आप सभी का आरपीएससी की नई SECOND ग्रेड भर्ती के साथ में मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RPSC senior teacher grade second requirement 2024 की जो विस्तृत जानकारी है उसके संबंध में। यानी कि आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको सब्जेक्ट वाइज कुल कितने पद ओपन किए गए हैं, आवेदन दिनांक क्या रहेगी, आवेदन फीस कितनी रहेगी, आवेदन की उम्र है वो कितनी रहेगी और परीक्षा का आयोजन कब होगा और इसका जो परीक्षा पाठ्यक्रम है वो कौन सा है, तो उसके संबंध में आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जो पूरी जानकारी है वो देने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना। यदि जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो के लिए मुझे एक लाइक जरूर देना। यदि आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अंत में बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके हर बेरोजगार युवा को जरूर फायदा करना। अब आपको सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आरपीएससी ने नई भर्ती SECOND ग्रेड की जो नई भर्ती निकाली है वो टोटल कुल पद तीन सौ सैंतालीस पदों की भर्ती निका, निकाली है। ठीक है, आरपीएससी ने सीनियर टीचर ग्रेड SECOND की जो रिक्वायरमेंट भर्ती निकाली है तो वो तीन सौ सैंतालीस पदों की निकाली है, जिसकी फीस रहेगी, आवेदन फीस रहेगी जनरल कैटेगरी साथ ही ओबीसी और ईबीसी की जो जो क्रीमिलियर श्रेणी के जो कैंडिडेट है उनकी जो फीस रहेगी वो छः सौ रुपये रहेगी। Application for S T, S C, P W, B C, E B C और ई डब्ल्यू एस और जो नॉन क्रिमिनल के जो कैंडिडेट हैं उनकी जो फीस रहेगी वो चार सौ रुपये रहेगी। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जिसने भी वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर दिया गया है, जिन्होंने ओ टी आर कर दिया गया है और फीस पे कर दी गई है, तो उनकी जो फीस है वो नहीं लगेगी। यानी कि एक बार ओ टी आर करने के बाद में दूसरी बार किसी भी प्रकार की फीस आपको पे नहीं करनी है। यानी कि वन टाइम कैंडिडेट जिन्होंने वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर दिया है उनकी फीस पे नहीं करनी है उन, ठीक है। तो इसका जो पेमेंट रहे, में पेमेंट मोड रहेगा वो ऑनलाइन का रहेगा। इसकी जो इम्पोर्टेंट डेट्स है यानी कि starting date for apply online, यानी कि जो फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं वो छः दो दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो रहे हैं, यानी कि छः फरवरी दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो रहे हैं। इसकी जो लास्ट डेट रहेगी अप्लाई ऑनलाइन की वो छः तीन दो हज़ार चौबीस रहेगी, यानी कि छः मार्च दो हज़ार चौबीस तक आप इसका आवेदन कर सकते हैं। लेकिन आप अपना कीमती समय गंवाएं, छः तीन दो हज़ार चौबीस से पहले ही इसका आवेदन कर लें, क्योंकि अंत में किसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। अब मैं आपको इसकी जो एज लिमिट है वो एक सात दो हज़ार चौबीस यानी कि एक जुलाई दो हज़ार चौबीस तक आपकी अठारह वर्ष होनी जरूरी है। साथ ही एक सात दो हज़ार चौबीस तक आपकी छियालीस साल से ऊपर उम्र नहीं होनी चाहिए। जो छूट रहेगी वो नियमानुसार रहेगी, ठीक है।
अब आपको क्वालिफिकेशन जो आपका होना जरूरी है, candidate shall passes diploma degree related subject BEd और डीएलएड, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि जो सीनियर टीचर ग्रेड SECOND की जो भर्ती है वो सब्जेक्ट वाइज जो जितनी वैकेंसी है, संस्कृत की भर्ती रहेगी 79 यानी कि उनासी, हिंदी की जो कुल पद रहेंगे वो उनचालीस रहेंगे, इंग्लिश के पद रहेंगे वो उनपचास रहेंगे, सोशल साइंस यानी कि सामाजिक विज्ञान के जो कुल पद रहेंगे वो पैंसठ पद रहेंगे, मैथमेटिक्स के पद रहेंगे वो अड़सठ रहेंगे यानी कि 68, साइंस के पद रहेंगे वो छियालीस रहेंगे 47। तो इसके interested candidate read the full notification before apply online, यानी कि जो एलिजिबल कैंडिडेट है जो अपना आवेदन करना चाहते हैं वो अपना आवेदन करने से पहले इसका जो फुल नोटिफिकेशन है वो एक बार जरूर जरूर पढ़ लेना, ठीक है। तो इसका जो अवेलेबल जो फॉर्म है वो छः दो दो हज़ार चौबीस से इसका जो अप्लाई करने का फॉर्म ओपन होगा वो छः दो दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट होगा। अब मैं आपको इसका जो नोटिफिकेशन है वो आपको एक बार बता देता हूँ। तो गाइज आप देख सकते देख सकते हैं आरपीएससी का जो लोक सेवा राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर का जो विस्तृत विज्ञापन है वो इकतीस एक दो हज़ार चौबीस को जारी हुआ है, जिसमें आप देख सकते हैं subject wise general category wise Sanskrit में जो कैटेगरी वाइज जो सब्जेक्ट दी सब क्या कहते हैं जो पद दिए हुए हैं वो आप इस वीडियो के माध्यम से इस चैनल के माध्यम से देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसका जो विस्तृत जानकारी है वो पढ़ने के बाद ही आप इसका आवेदन कर लेना, क्योंकि इसमें जो सटीक जानकारी दी गई है आपको किसी भी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़े, इसलिए एक बार इस फुल नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ लेना। तो गाइज मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी रहेगी रही होगी और काफ़ी लाभदायक भी रही होगी। तो please like and subscribe my YouTube channel. जय हिंद, जय भारत।